साथियों, भारत की राजनीती में आज तक चार प्रकार के दल या कहो चार प्रकार के पोलिटिकल कल्चर देखे गए हैं पहला है नाम पंथी, दूसरा है बाम पंथी, तीसरा है दाम और दमन पंथी, और चौता है विकास पंथी नाम पंथी, याने जो सिर्फ अपनी वहुशवादी, नेकता का नाम जपे, नेता में युग्यता हो या न हो उसे राजा महराजा मान कर उसका ही गुरगान करे, ये हैं नाम पंथी आज देश में ये नाम पंथियों की पहचान करने के लिए मुझे किसी का नाम बताने की जरूरत नहीं है दूसरे है बाम पंथी, यानि जो नकारी जा चुकी, रिजक्की हुई विदेशी विचारधारा को बारत पर थोपने की कोशिस करें बारतियता का अपमान करें और तीन दसक तक जिस कर्तुतों को बंगाल की जनता ने जेला है वो है बाम पंथी जो नक्षलवाद को दाना पानी दे रहे हैं भाई यो बैनो तीसरा है दाम और दमन पंथी दाम और दमन पंथी यानि जो धान और बाहू बल की ताकत पर सब्ता पर कब्जा करें और लोगों को ही अपना गुलाम बनाने की कोशिस करें और आज बंगाल पहले नाम पंथियों का सिकार हुआ बाद में भाम पंथियों का सिकार हुआ उसके बाद दाम और दमन पंथी का सिकार हुआ आज दाम और दमन पंथी की चुंगाल में बंगाल फसा हुआ है उसको बचाने के लिए छोथा राजनिति culture है विकास पंथी ये विकास पंथी का मतलब है विकास देश का विकास जन सामान्य का विकास लोगों के सपनों के अनुसार विकास और उस विकास पंध को ले कर चल ले वाली एक पार्टी है भारतिय जनता पार्टी जिस पार्टी के लिए दल से बड़ा देश है जिसके लिए देश का विकास देश के लोगों का विकास ही सर्वोपरी है साथियों आज पस्चिम मंगाल में जो सत्ता में है जो त्रणमुल वाले है उसकी विचारधारा पूरी तरह से दाम और दमनपन्थी है दाम की बात करें तो किसी को घर बनाना है तो टीमसी के दाजाओं से परमिशन चाहिए गरिया जमीन बेचनी है तो तोला बाजी होती है किसी को अपना दफ्तर बनाना है आफिस बनानी है तो सिंडिकेट की इजाजत चाहिए परमिशन से लेकर के एडिबिशन तार दाम ही दाम दाम ही दाम दाम ही दाम ऐसे में अरे नयो उद्वक तो छोड़िये जो जूट मिलें और दूसरी फैक्टरियां यहां की शांती उसों भी ताले लग गए भाईयों ताले लग गए रिए झाले लग लगए लगष झाल झाल